दुनिया भर में चल रही महामारी कोरोना से निपटने के लिए तमाम देशों के डॉक्टर जहां मरीजों की सेवा में लगे हुए हैं, दिन रात अपनी जान की परवाह किए बगैर लोगों का इलाज कर रहे हैं, जांच कर रहे हैं। अपने परिवार से दूर अपने पति, बीवी, बच्चों को छोड़ कई सारे ऐसे डॉक्टर्स हैं जो दिन रात इन मरीजों की सेवा में लगे हुए हैं और अपना दिन रात एक करे हुए हैं, जबकि ये जानते हैं कि ये ज़िंदगी और मौत के बीच का खेल खेल रहे हैं। अगर थोड़ी भी चूक हुई तो ये भी कोरोना की जद में आ सकते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी इन सब बातों की परवाह किए बगैर ये लगातार अपना कर्तव्य निभाते हुए अपनी ड्यूटी कर रहे हैं। लेकिन हाल ही में एक ऐसी तस्वीर सामने आई है जो थोड़ी झकझोर देने वाली है। ये तस्वीर एक डॉक्टर की है जिसे पुलिस वाले बेरहमी से मारपीट कर रहे हैं। ऐसा क्यों हुआ, डॉक्टर के साथ ऐसा बर्ताव क्यों किया गया, ये समझ से परे है। चलिए आपको बताते हैं पूरा मामला। तस्वीरों और वीडियो में दिख रहे ये Dr. K Sudhakar हैं, जिन्होंने पिछले दिनों सरकारी अस्पताल में PPE Kit और मास्क की कमी को लेकर आवाज़ उठाई थी और सरकार का विरोध किया था। हालांकि इसके बाद इन्हें Suspend कर दिया गया था, लेकिन ये यहीं पर नहीं रुके, लगातार डॉक्टरों के लिए ज़रूरी PPE Kit और मास्क की कमी का विरोध करते रहे। 16 मई को पुलिस ने उन्हें इसलिए गिरफ्तार किया क्योंकि वो बिना वजह सड़कों पर निकले थे और उन्होंने शराब पी रखी थी, साथ ही वो सरकार को गालियां भी दे रहे थे। पुलिस कंट्रोल रूम पर जब इस बात की सूचना पहुंची कि एक व्यक्ति शराब के नशे में धुत सड़कों पर घूम रहा है और सरकार को गालियां दे रहा है, तब पुलिस मौके पर पहुंची और जब व्यक्ति की पहचान की गई तो वो Dr. K Sudhakar थे। पिछले दिनों सरकार पर आरोप लगाने के बाद इन्हें Suspend कर दिया गया था। डॉक्टर सुधाकर ने इस दौरान पुलिस से बदतमीजी भी की और एक कांस्टेबल का मोबाइल छीनकर सड़क पर फेंक दिया। डॉक्टर सुधाकर यहीं नहीं रुके, इस दौरान उन्होंने अपनी शर्ट भी निकाल दी और बदसलूकी करने लगे। घटना का वीडियो आसपास मौजूद रहे लोगों ने बताया और वीडियो में दिख रहा है, फोटो में दिख रहा है कि पुलिस ने डॉक्टर सुधाकर को गिरफ्तार करने के दौरान मारपीट की है और डंडे से मारा है। इस पर पुलिस के आला अधिकारियों का कहना है कि जिस पुलिसकर्मी ने यह हरकत की है उसे Suspend कर दिया गया है। डॉक्टर को चेकअप के लिए अस्पताल भेजा गया है और मामले की पूरी जांच की जा रही है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.